क्वेश्चन नंबर वन, वह प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही त्यागपत्र दे दिया था? Option A Morarji Desai, option B Shrimati Indira Gandhi, option C Chaudhary Charan Singh, option D Lal Bahadur Shastri. इसका सही आंसर है option C Chaudhary Charan Singh. Question number two, सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, option C Lok Sabha, option D संसद। इसका सही आंसर है option C Lok Sabha. Question number three, मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होता है। ऑप्शन ए राष्ट्रपति के प्रति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री के प्रति, ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष के प्रति, ऑप्शन डी संसद के प्रति। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति के प्रति। कमेंट करके जरूर बताइए इन 25 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरुण, Eya Classes में आपका स्वागत है। क्वेश्चन नंबर फोर, मंत्रिमंडल का गठन कौन करता है? ऑप्शन ए मंत्रिपरिषद, ऑप्शन बी सिर्फ केंद्रीय मंत्रीगण, ऑप्शन सी केंद्रीय तथा राज्य मंत्रीगण, ऑप्शन डी सभी मंत्री। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सिर्फ केंद्रीय मंत्रीगण। क्वेश्चन नंबर फाइव, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? Option A Gulzari Lal Nanda, option B Jagjivan Ram, option C C Rajagopalachari, option D Sardar Vallabh Bhai Patel. इसका सही आंसर है option D Sardar Vallabh Bhai Patel. Question number six, ऐसे प्रथम प्रधानमंत्री जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। Option A Jawaharlal Nehru, option B Morarji Desai, option C Indira Gandhi, option D Lal Bahadur Shastri. इसका सही आंसर है option A Jawaharlal Nehru. Question number seven, संघीय मंत्रिपरिषद अपने आचरण के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, option B Lok Sabha, option C Rajya Sabha, option D संसद। इसका सही आंसर है option B Lok Sabha. Question number eight, भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकार निम्नलिखित में से किसके पास होता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन डी मंत्रिपरिषद। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मंत्रिपरिषद। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत के संविधान के अनुसार मंत्रिपरिषद निम्नलिखित में से किसके प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी संसद, option C Lok Sabha, option D Rajya Sabha. इसका सही आंसर है option C Lok Sabha.
क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पिछहत्तर किन विषयों पर विचार करते हैं? ऑप्शन ए मंत्रिपरिषद, ऑप्शन बी लोकसभा के सदस्य, ऑप्शन सी भारत के राष्ट्रपति, ऑप्शन डी मंत्रिमंडल के सदस्य। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मंत्रिपरिषद। क्वेश्चन नंबर इलेवन, संघीय मंत्रिपरिषद से पदत्याग करने वाला पहला मंत्री कौन था? Option A Sardar Vallabh Bhai Patel, option B Acharya J B Kripalani, option C Gopal Swami Iyengar, option D Shyama Prasad Mukherjee. इसका सही आंसर है option D Shyama Prasad Mukherjee. Question number twelve, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? Option A doctor John Mathai, option B C D Deshmukh, option C Jairam Das Daulatram, option D C Rajagopalachari. इसका सही आंसर है option A doctor John Mathai. Question number thirteen, अभी तक पद पर रहते हुए कितने प्रधानमंत्रियों की मृत्यु हुई है? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी पाँच। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी तीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मंत्रिपरिषद में कितने स्तर के मंत्री होते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी तीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत के केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता करते हैं? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री, ऑप्शन डी मंत्रिपरिषद के सदस्य बारी बारी से। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी प्रधानमंत्री। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारतीय संविधान के निम्नलिखित प्रावधान में से कौन सा प्रावधान मंत्रिपरिषद की नियुक्ति तथा पदच्युति को विवेचित करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद सत्तर, ऑप्शन बी अनुच्छेद बहत्तर, ऑप्शन सी अनुच्छेद चौहत्तर, ऑप्शन डी अनुच्छेद पिछहत्तर। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी अनुच्छेद पिछहत्तर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना केंद्र में कितनी अवधि तक मंत्री रह सकता है? ऑप्शन ए तीन महीने, ऑप्शन बी छः महीने, ऑप्शन सी एक वर्ष, ऑप्शन डी जब तक प्रधानमंत्री चाहे। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छः महीने। क्वेश्चन नंबर एटीन, अब तक लोकसभा में प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव सर्वाधिक बार किस प्रधानमंत्री की सरकार के खिलाफ रखे गए हैं? Option A Jawaharlal Nehru, option B Lal Bahadur Shastri, option C Indira Gandhi, option D Atal Bihari Vajpayee. इसका सही आंसर है option C Indira Gandhi. Question number nineteen, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रस्ताव भारत में मंत्रिपरिषद रख सकती है? ऑप्शन ए अविश्वास प्रस्ताव, ऑप्शन बी भर्त्सना प्रस्ताव, ऑप्शन सी स्थगन प्रस्ताव, ऑप्शन डी विश्वास प्रस्ताव।
इसका सही आंसर है ऑप्शन डी विश्वास प्रस्ताव। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक साधन नहीं है? ऑप्शन ए सदन का विघटन, ऑप्शन बी संकल्प, ऑप्शन सी प्रश्न, ऑप्शन डी अविश्वास प्रस्ताव। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सदन का विघटन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, संघीय मंत्रिपरिषद में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? ऑप्शन ए राज्यसभा की कुल सदस्य संख्या का पंद्रह परसेंट, ऑप्शन बी लोकसभा की कुल सदस्य संख्या का पंद्रह परसेंट, ऑप्शन सी संसद की कुल सदस्य संख्या का पंद्रह परसेंट, ऑप्शन डी कोई प्रतिबंध नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी लोकसभा की कुल सदस्य संख्या का पंद्रह परसेंट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित कुल कितने सदस्य थे? ऑप्शन ए इक्कीस, ऑप्शन बी उनतीस, ऑप्शन सी छत्तीस, ऑप्शन डी तैंतालीस। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी छत्तीस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल में केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन थे? Option A Gulzari Lal Nanda, option B Sardar Baldev Singh, option C Maulana Abul Kalam Azad, option D C D Deshmukh. इसका सही आंसर है option C Maulana Abul Kalam Azad. Question number twenty four, Bharat में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? Option A K M Munshi, option B S P Mukherjee, option C Baldev Singh, option D B R Ambedkar. इसका सही आंसर है option D B R Ambedkar. Question number twenty five, Bharat का वह प्रधानमंत्री जिसने एक संसद की हैसियत से संसद के उन सभी संयुक्त अधिवेशनों में उपस्थिति दर्ज कराई जो स्वतंत्र भारत के इतिहास में अब तक संपन्न हुए हैं। Option A Indira Gandhi, option B Atal Bihari Vajpayee, option C Chandrashekhar, option D BP Singh. इसका सही आंसर है option B Atal Bihari Vajpayee. Video को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।